नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निकुंज पारिक और आप देख रहे हैं आपका चैनल interior dost. इस वीडियो में हम बात करेंगे डाइनिंग टेबल्स के बारे में। आपको कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन दूंगा जिसकी वजह से आपको Dining Table के बारे में डिसीजन लेने में मदद मिल सकती है या आप बेहतर डिसीजन ले पाएंगे और इसमें Dining Table के बारे में विचार कैसे करना चाहिए, इसके बारे में सोचना कैसे चाहिए, इसके बारे में बात करते हैं। Dining Table किसी भी घर का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे प्यारा फर्नीचर है। बहुत सारे घरों में Dining Table को खाना खाने के लिए, पढ़ने के लिए और फैमिली डिस्कशंस करने के लिए, जब आपके जो क्लोज गेस्ट या फैमिली मेंबर्स, एक्सटेंडेड फैमिली के जो लोग आते हैं उनके साथ बातचीत करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये फर्नीचर जो है ना Dining Table, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारी एक्टिविटीज़ Dining Table में की जाती है। जो आपके घर के साहब हैं उनको कोई भी घर में काम करना होता है और उनके लिए डेडिकेटेड कोई वर्किंग स्पेस नहीं है तो वो भी Dining Table में करते हैं। आपको भी घर का कोई काम करना है, आपको बच्चों को पढ़ाना है, वो भी आप Dining Table में करती हैं। और घर में जो लेडी होती है, जो महालक्ष्मी घर का काम भी करती है और बाहर का काम भी करती है, तो उसको जूम मीटिंग्स करनी हो, कंप्यूटर में कोई काम करना हो या और भी कोई एक्टिविटीज़ करनी हो, कोई स्टडी करनी हो, बच्चों को पढ़ाना हो, पता नहीं क्या-क्या काम करती है, इतने सारे हाथ होते हैं, खूब सारे काम करती है, तो उसमें से खूब सारे काम वो Dining Table में ही करती है। तो Dining Table जैसी महान फर्नीचर को प्रणाम करते हुए उसके बारे में बात करते हैं। Dining Table में तीन मेजर कंपोनेंट होते हैं, है ना। इसको स्पेशली आप बहुत, अ, ध्यान से सुनिएगा। Dining Table में तीन मेजर कंपोनेंट होते हैं। एक Dining Table का नीचे का स्ट्रक्चर, Understructure, ये एक अलग यूनिट है। फिर Dining Table का Top, ये एक अलग यूनिट है। और Dining Table की Chair, ये तीन यूनिट है। मतलब Chair, सारी Chair मिला के एक यूनिट है। तो ये तीनों यूनिट को आप अलग-अलग तरीके से सोचेंगे अगर, तो आपको Dining Table के बारे में डिसीजन लेने में काफी आसानी होगी और आप एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। अब आप मान लेते हैं, सपोज मान लेते हैं कि आपको Dining Table खरीदनी है, तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है। तो Dining Table जब आप खरीदने के बारे में सोचेंगे तो एक ऑप्शन ये है कि आपके पास थोड़ा टाइम है और आप इसको बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं और इसके बारे में डिसाइड करना चाह रहे हैं, तो आपके पास Dining Table का नीचे का स्ट्रक्चर, ऐसे मान लेते हैं कि Dining Table आप, अ, ऐसे खरीद रहे हैं कि नीचे का स्ट्रक्चर आप अलग जगह से खरीद रहे हैं, Top आपने अपने पसंद का कहीं और से ला रहे हैं और Chair आप कहीं और से ला रहे हैं, ऐसे इमेजिन कर रहे हैं। जरूरी नहीं है आपके पास इतना टाइम हो ये सारी चीजें करने के लिए। तो नीचे का स्ट्रक्चर है उसमें आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है। ट्रेडिशनली लकड़ी का नीचे का Understructure होता था और वो अभी तक भी चलता और वो एवरग्रीन है। जब तक भी दुनिया रहेगी तब तक Dining Table के नीचे Understructure लकड़ी का जरूर लगता रहेगा हमेशा। उसमें अच्छी फिनिश का, बढ़िया, बहुत अलग-अलग तरीके की designs, ethnic designs, modern designs लकड़ी के, आ, Frame में बनती है नीचे के स्ट्रक्चर में। दूसरा जो है आजकल जो बहुत ज्यादा क्रेज है वो है स्टेनलेस स्टील का, आ, नीचे का Understructure.
अब क्या है, उसमें स्टेनलेस स्टील के साथ ग्लास के भी Understructure बनने लग गए हैं और जो नेचुरल स्टोन है, इटालियन मार्बल है, मार्बल है, ग्रेनाइट है या और भी कोई दूसरे पत्थर है, उनके भी नीचे के स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। वो बहुत हैवी रहते हैं, किसी किसी को पसंद आते हैं। पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा वो नीचे के जो स्ट्रक्चर जो स्टोन के रहते हैं वो बहुत ज़्यादा मुझे पसंद नहीं आते, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो घर की महालक्ष्मी है या घर में जब भी किसी को सफाई वफाई करने की जरूरत पड़ेगी तो उस फर्नीचर को मूव करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है और मूव करते समय उसमें डैमेज आने के भी चांसेस रहते हैं। ऐसा मेरा मानना है ना, मैं जो कह रहा हूँ वो जरूरी नहीं है कि आपका भी ऐसा ही विचार हो। अगर आपको अच्छा लगता है मार्बल का Understructure या कोई नेचुरल स्टोन का Understructure तो आप गो फॉर it. अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप खरीद सकते हैं, लगा सकते हैं। अब ये दो आइटम के बाद एक अभी जो लेटेस्ट बहुत ज्यादा ट्रेंड में है वो है स्टेनलेस स्टील की बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सी बहुत सुंदर सुंदर डिजाइंस बना करके उसमें एक कोटिंग हो जाती है। स्टेनलेस स्टील के ऊपर एक कोट होता है जिसको बोलते हैं पीवीडी कोटिंग। पीवीडी कोटिंग का मतलब ये हो गया कि स्टेनलेस स्टील के ऊपर किसी दूसरे मेटल की कोटिंग करना। वो एक बहुत अच्छी एडवांस टेक्नोलॉजी है। उसमें क्या होता है कि जो स्ट्रक्चर होता है उसको एक ओवन में डाला जाता है और जो दूसरा जो मेटल जिसकी उसके ऊपर कोटिंग करनी है उसको एक पर्टिकुलर चैम्बर में रखा जाता है, जिससे उसके पार्टिकल्स उड़ के जाके जो फ्रेम है जिसमें कोटिंग होनी है उसमें जा करके उसके दूसरे वाले मेटल के पार्टिकल्स जा जाके पूरे फ्रेम में हर जगह पे प्रॉपरली अच्छे से चिपक जाते हैं। और फिर वो जो दूसरा मेटल है वो स्टेनलेस स्टील का जो फ्रेम होता है उसका पार्ट बन जाता है। वो मतलब बहुत आसानी से उड़ेगा नहीं, हटेगा नहीं, मिटेगा नहीं। तो ये जो पीवीडी कोटिंग का जो स्ट्रक्चर होता है बहुत सुंदर लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है। इसमें कैच है, जो पीवीडी कोटिंग है वो तो थोड़ा प्रीमियम है, थोड़ा महंगा रहेगा। इसी से मिलती जुलती दूसरी दूसरी कोटिंग्स है वो भी बाजार में मिलती है, पीवीडी कोटिंग के नाम से बिकती है। तो खरीदते समय आप ध्यान रखिएगा कि पीवीडी अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो पीवीडी लीजिएगा, और अगर आपको बहुत ज़्यादा सस्ता मिल रहा है अगर, तो वो 99.99% पीवीडी कोटिंग नहीं होगी, कोई दूसरी थोड़ी सस्ती कोटिंग होगी। तो वो आप उसका जो माइनस पॉइंट्स है उसको कंसिडर करके रखिएगा। अब ये जो स्ट्रक्चर आपने ले लिया, फिर आप इसके ऊपर Top लगाएंगे। तो जो सबसे फेमस और हमेशा एवरग्रीन जो Top है वो है लकड़ी का Top. लकड़ी की जगह पे प्लाई या बोर्ड या लैमिनेट लगा करके Top लगा सकते हैं, या रियल वुड का Top लगा सकते हैं, और फिर ग्लास का Top लगा सकते हैं, आ, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, थोड़ा थिक अच्छा सा, या ग्लास में डिजाइन्स बना करके एचिंग वगैरह करा करके या कुछ कलर ऐड करके ग्लास के Top भी लगा सकते हैं नीचे के स्ट्रक्चर पे, ये भी बहुत सुंदर लगता है। अब जो थोड़ा जिसमें टाइम ज़्यादा लगने वाली है डिस्कशन में वो है पत्थर के Top. पत्थर में भी इटालियन मार्बल के जो Top आते हैं वो बहुत खूबसूरत लगते हैं, क्योंकि जब आप Dining Table लगाएंगे ना आपके घर में तो मेजरली जो दिखने वाला है ना वो Top ही दिखेगा मैक्सिमम। ऐसे समझ लीजिए 70 से 80% Dining Table का Top दिखता है और 25-30% जो भी बाकी का बच गया 30% वो आपकी कुर्सियां दिखती है। नीचे का Understructure दिखता है लेकिन बहुत ही कम दिखता है, बट ओवरऑल ग्रेस में वो जो Understructure होता है वो ऐड जरूर करता है। और अगर आपने थोड़ा दिखाने के हिसाब से रखना पड़ता है Understructure, नहीं तो Chair और Top ये दो चीज़ है जो सबसे ज़्यादा दिखती है। तो Top में एक तो हो गया इटालियन मार्बल का Top, बहुत शानदार, बहुत मस्त, बहुत सुंदर, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कलर्स आते हैं। इसमें इनले वगैरह करके अलग अलग डिजाइन्स के, अ, अ, इटालियन मार्बल के Tops भी अवेलेबल है मार्केट में। लेकिन आज की तारीख में सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर है, सबसे ज़्यादा जो table Top बिकता है वो है सिंथेटिक ऑनिक्स। प्लास्टिक जैसा एक प्रोडक्ट है, सिंथेटिक ऑनिक्स बोलते हैं। दिखने में ऑनिक्स जैसा दिखता है, होता ऑनिक्स नहीं है, वो प्लास्टिक जैसे एक मटेरियल का होता है, बोर्ड है, और उसको जैसे मार्बल में पॉलिश होती है वैसे उसमें पॉलिश होती है, और उसमें मेटल फॉइल्स वगैरह लगा करके ऊपर कोटिंग वगैरह करके बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइन के table Tops मिलते हैं। वो भी बहुत अच्छा लगता है। उसमें थोड़ी से चैलेंजेस रहते हैं, उसमें जो पॉलिस्टर की कोटिंग होती है, पीयू की कोटिंग होती है, उसमें कुछ गरस, गर्म सामान वगैरह रख दो तो हो सकता है स्पॉट पड़ जाए, या बहुत अच्छी तरीके से किया हुआ हो तो स्पॉट नहीं भी पड़ते हैं, लेकिन वो बहुत सुंदर दिखते हैं Dining Table. आप टेबल अगर आप मेंटेन कर सकते हैं और आपको पसंद आते हैं तो वो सिंथेटिक ऑनिक्स के table Top भी बहुत आते हैं। उसको थोड़ा मेंटेन करना पड़ता है क्योंकि आर्टिफिशियल प्रोडक्ट है। और अगर आप नेचुरल स्टोन का Top लगाते हैं, रियल मार्बल का या इटालियन मार्बल का, तो उसका तो मुकाबला ही नहीं है। उसी तरीके से ग्रेनाइट के Tops भी लगते हैं थोड़े, जो आजकल अलग हटके सुंदर सुंदर बहुत सारे कलर्स ग्रेनाइट में भी आते हैं, वो भी बहुत खूबसूरत लगते हैं, उसके भी हम Top लगा सकते हैं। फिर उसके बाद अब बात करते हैं Chairs के बारे में। Chairs में क्या है, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो ये है कि ज़्यादातर केस में स्टेनलेस स्टील की Chairs भी लगती है और फुल अपहोल्स्टर्ड Chair में नीचे मेटल का स्ट्रक्चर भी आता है, वो एक अलग टॉपिक है, मतलब आता है लेकिन बट मेजरली अगर कोई ढंग की Dining Table है तो उसमें जो स्ट्रक्चर होता है Chair का वो मेजरली लकड़ी का होता है। उसमें फुल्ली अपहोल्स्टर्ड Chair, जैसे बैक पूरा एकदम प्रॉपर पूरी अपहोल्स्ट्री से एकदम कंफर्टेबल सी थोड़ी बड़े साइज की Chairs आती है। फिर सीट में और बैक में अपहोल्स्ट्री वाली, और ज़्यादातर मेजर एरिया जो होता है वो लकड़ी का दिखता हुआ वो Chairs आती है। फिर सिर्फ सीट में कुशन, बैक में कोई भी कुशन नहीं, लकड़ी की Chairs आती है, और पूरी रॉ लकड़ी की Chair विदाउट एनी कुशन भी मिलती है। ये तीन चार तरीके की Dining Table की Chairs मिलती है। और नॉर्मली Dining Table में जो Chair लगती है वो विदाउट आर्म Chair लगती है, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में हाथ जो होता है आपका वो Dining Table के ऊपर रेस्ट करता है जब आप खाना खा रहे होते हैं, तो Dining Table की Chair मोस्टली विदाउट आर्म ही आती है।
अब ये मैंने आपको पूरा ओवरऑल एक आइडिया दे दिया Dining Table का। अब थोड़ा सा एक कंटेंट लेते हैं कि रेंटल या लो कॉस्ट में अगर आपको फटाफट Dining Table की कोई व्यवस्था करनी है तो आपको कैसे करना चाहिए। तो एक प्रोडक्ट आता है क्रॉस स्टैंड, ऐसे तीन पाइप का एक क्रॉस स्टैंड आता है, मैं फोटो डाल दूंगा, और उसके ऊपर आप ग्लास का टॉप रख सकते हैं और जो चेयर्स होती है वो आप प्रीमियम जो थोड़ी जो कैफेटेरियाज में एक्सक्लूसिव सुंदर सी और मजबूत जो प्लास्टिक की चेयर्स आती है वो यूज कर सकते हैं। उससे आप रेंटल फ्रेंडली या छोटी जगह के लिए अगर आप चार आदमी के लिए Dining Table अगर आप बनाना चाहें तो Dining Table उससे आप बना सकते हैं। ये बहुत अच्छा है। अब ये क्रॉस स्टैंड के ऊपर आप लकड़ी का टॉप भी लगा सकते हैं और क्रॉस स्टैंड के ऊपर आप ग्लास का भी लगा सकते हैं और क्रॉस स्टैंड के ऊपर आप स्टोन का टॉप भी रख सकते हैं और ये फटाफट आप हटा भी सकते हैं, फटाफट आप लगा भी सकते हैं। प्लास्टिक Chair होने की वजह से ज़्यादातर जो प्लास्टिक चेयर्स होती है वो इस डिज़ाइन से बनती है कि ये स्टैकेबल होती है, एक के अंदर एक दूसरी Chair आ जाती है। तो कभी-कभी आपको आपका फ्लैट थोड़ा ज़्यादा बड़ा नहीं है और आपको थोड़ी जगह खाली करनी है तो आप चेयर्स को स्टैक भी कर सकती हैं, टेबल को आप साइड में लगा सकती हैं। साइड में लगाने से एक बात याद आई मेरे को कि अगर आपकी जगह बहुत बड़ी नहीं है तो आप कोशिश कीजिएगा कि आपकी जो Dining Table है वो स्क्वायर हो, राउंड Dining Table प्रेफरेबली मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अनलेस एंड अनटिल कोई रिक्वायरमेंट हो तो राउंड Dining Table आप अवॉइड कीजिएगा। स्क्वायर फॉर्मेट में जो Dining Table होती है वो ज़्यादा बेटर रहती है। उससे फ़ायदा क्या होता है कि एक हिस्से को आपने दीवार से चिपका दिया तो तीन हिस्सा आप रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं जब आप लोग घर के लोग ही हैं, और कभी आपके गेस्ट आ गया या आपको एक साथ बैठनी है तो उसको आप बीच में ला करके चारों तरफ आप यूज़ कर सकते हैं। तो चकोर Dining Table में एक दिक्कत यह है कि अगर सपोज मान लीजिए आपने बिल्कुल छोटी Dining Table ली तो उसमें चार ही आदमी बैठ पाएंगे, लेकिन यही टेबल अगर राउंड हो जाती है और सवा तीन फुट की भी डायमीटर है तो उसमें चार की जगह पांच आदमी उसमें अकोमोडेट हो सकते हैं। ये एक राउंड Dining Table का एडवांटेज है, बट अदरवाइज चकोर जो Dining Table होती है वो लॉन्ग टर्म में आपको ज़्यादा कन्वीनियंस देगी। तो ये मैंने फटाफट जो Dining Table के बारे में मेरे पास इनपुट था ये मैंने आपके साथ शेयर किया है। ऐसा समझ लीजिए एक पॉडकास्ट जैसी स्थिति हो गई है। इस इंफॉर्मेशन से आपको Dining Table खरीदने में, उसके बारे में विचार करने में, उसके बारे में आ, क्या बोलते हैं, निर्णय लेने में, डिसीजंस लेने में आसानी होने की संभावना है, ऐसा मुझे लगता है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक आप लाइक they दीजिएगा, आपको लगे कि ये वीडियो किसी के काम आ सकता है तो उनसे आप शेयर कर दीजिएगा। और यहाँ तक आप इस चैनल में ये वीडियो देखते हुए आ गए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बारे में भी सोच सकते हैं। तो बाकी सारी चीज़ें सब ठीक है। जाने से पहले एक बोलता हूँ कि किसी भी Dining Table में बैठ जाइए, ज़मीन पे बैठ के जैसे हम पहले खाते थे, पाटा जो होता था हमारा और पलाक्ती मार के नीचे बैठ के खाते थे, वो सबसे बढ़िया लगता है अभी भी मेरे को। वैसे भी खा सकते हैं, बिल्कुल ज़मीन पे बैठ के भी खा सकते हैं।
एक चीज इंपॉर्टेंट है कि पलंग पे बैठ के मत खाया कीजिए। उसके एक तो वास्तु का और जो भी नेगेटिव इफेक्ट है वो एक अलग टॉपिक है। एक मेजर जो प्रॉब्लम है ना पलंग पे बैठ के खाने का, एक तो क्या होता है कि पलंग में जो फूड पार्टिकल्स गिर जाते हैं उसकी वजह से चींटियां या कोई भी इंसेक्ट्स वगैरह आपके बेड के ऊपर आ सकते हैं, जिससे वो कभी रात को आपको काट ले, उसकी वजह से कोई इन्फेक्शन हो जाए, कोई बीमारी हो जाए, ये दिक्कत है। प्लस एक गंदी सी कुछ गिरा हुआ है, फिर जो आपकी घर की जो लेडी है उसको फिर पलंग साफ करना है या आप बिना साफ करे सो जाएं तो जो भी कीड़े मकोड़े होते हैं ना वो खाना ढूंढते ढूंढते पलंग के ऊपर आ जाते हैं। वो सबसे बड़ी मेजर चैलेंज है। तो कोशिश कीजिएगा कि पलंग के ऊपर बैठ के नहीं खाएं, Dining Table के बैठ ऊपर बैठ के खाइए या ज़मीन पर बैठ के खाइए। और खाएं तो ढंग का खाना खाइए, एक्सरसाइज कीजिए, पैदल चलिए, बैडमिंटन खेलिए, वॉलीबॉल खेलिए, साइकिल चलाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार और दुनिया के सबसे प्यारे दो शब्द, जय हिंद।